हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे साथी, अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करें। और ये प्रश्न भी भी आई है, मॉडल सेट का प्रश्न है, इम्पोर्टेंट है, प्रीवियस भी क्वेश्चन है ये। और इस प्रकार के प्रश्न हर बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। इस प्रश्न को ध्यानपूर्वक देखें, शेयर करें, लाइक करें और सॉल्व भी करें। चलिए देखते हैं इकतालीस नंबर प्रश्न। इकतालीस नंबर प्रश्न के ऊपर एक से चालीस तक प्रश्नों का हमने उत्तर दे दिया है, आप वीडियो देख सकते हैं। चलिए इकतालीस नंबर है, एक थैले में चार सफ़ेद, छः लाल, सात काली और तीन नीली गेंद है। एक गेंद, देखिए एक गेंद या या दृश्य निकाली जाती है, इसके सफ़ेद होने की प्रायिकता क्या है? तो देखिए होने की प्रायिकता क्या है, टोटल थैले में जो गेंदे रखे गए हैं उसको जोड़ लीजिए, चार छः दस हो जाएगा, चार और छः दस, छः दस हो जाएगा और सात सत्रह हो जाएगा, तीन बीस हो जाएगा।
चार
टोटल की संख्या कितना हुई, बीस। अब कहता है कि यहाँ the probability that is the white, सफ़ेद सफ़ेद गेंदों की प्रायिकता क्या होगी? तो सफ़ेद गेंद कितने हैं, तो चार हैं, तो चार बट्टा चार बट्टा बीस हो जाएगा, तो बीस चार पच्चीस बीस हो जाएगा, यानी एक बट्टा पाँच हो जाएगा। आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है, साइन थीटा बराबर ए बट्टा बी, तो कॉस थीटा का मान कितना हो जाएगा? तो कॉस थीटा का मान हो जाएगा B square minus A square बट्टा बी स्क्वायर। तो ऐसा दिया है तो दिया है, नहीं तो बी का वर्गमूल कर दीजिए, तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है एबीसी एक समकोण त्रिभुज है जिसमें सी नब्बे डिग्री है, तो कॉस ए प्लस बी का मान क्या होगा? जब नब्बे है तो ए प्लस बी, सी नब्बे है तो ए प्लस बी कितने होंगे, कोई तीस होगा तो पैंतालीस होगा, नहीं तो पैंतालीस पैंतालीस होगा, यानी साठ, तो साठ तीस हो जाएगा, यानी कॉस ए प्लस बी का मान हो जाएगा कॉस नब्बे डिग्री, नब्बे डिग्री का मान होता है जीरो। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है cosec theta minus cos theta the whole square का मान क्या हो जाएगा, तो आपका सही उत्तर ये हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न फिर आप देखें, आप पैंतालीस नंबर प्रश्न देखिए, कॉस साठ डिग्री इंटू कॉस तीस डिग्री माइनस साइन साठ डिग्री इंटू साइन तीस डिग्री का मान क्या हो जाएगा, साठ तीस नब्बे, कॉस नब्बे का मान हो जाएगा जीरो। ठीक है, नब्बे का मान हो जाएगा जीरो।
अगला प्रश्न आप देखेंगे, बहुत मज़ेदार प्रश्न है। एक मीनार से 100 मीटर दूरी स्थित बिंदु पर मीनार का उन्नयन कोण 60 है। अब बताइए, एगो मीनार है, मीनार से मान लीजिए ऐसे है, यहाँ से सौ है, है ना, सौ है, यहाँ साठ का बना है, तो कहता है कि मीनार की ऊंचाई बताइए। बताइए आप यहाँ टेन टेन साठ करिएगा तो बराबर क्या हो जाएगा जी, लंब बटा आधार हो जाएगा। लंब मान लीजिए पी है तो आधार कितना है, तो सौ है, तो ये कितना है, रूट टेन साठ का हो जाता है थ्री, रूट थ्री, आप पी बटा पी बटा पी बटा कितना हो जाएगा, पी बटा आपका हो जाएगा पी, पी बटा सौ बराबर रूट थ्री, यानी पी पी बराबर सौ रूट थ्री, सौ रूट थ्री ऑप्शन हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा ए, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा, अगला प्रश्न है अल्फा बराबर बीटा बराबर पैंतालीस डिग्री तो साइन अल्फा प्लस बीटा का मान कितना होगा, तो साइन अल्फा प्लस बीटा पैंतालीस प्लस पैंतालीस नब्बे, यानी साइन नब्बे का मान हो जाएगा एक। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न देखिए, रूट टू बराबर साइन, तो साइन हम ए का मान निकालते हैं तो रूट टू है बट्टा में दो है, फिर रूट टू है बट्टा में रूट दो है, तो यहाँ हो जाएगा दो दूना चार यानी दो, अब बट्टा में हो जाएगा दो रूट दो, ये कैंसिल हो जाएगा, एक बट्टा रूट दो बचेगा। देखो एक बट्टा रूट दो बचेगा, तो साइन थीटा का मान हम लोग निकाले हैं एक बटा रूट दो, तो ये मान किसका होता है जी, पैंतालीस डिग्री का मान होता है। कितना का होता है, पैंतालीस डिग्री का मान होता है। ठीक है, और फिर अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। अगला प्रश्न है उनचास नंबर, टेन छब्बीस डिग्री बटा कोट चौंसठ डिग्री का मान है, तो चौंसठ डिग्री का मान है तो इसका मान तो आपका एक आएगा, आपका एक आएगा। टेन को कन्वर्ट कर दीजिए तो कट में हो जाएगा, चाहे कट को कन्वर्ट करिए तो टेन में हो जाएगा, उसका मान एक हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है बयालीस सेमी व्यास वाले वृत्त की परिधि ज्ञात कीजिए। देखिए बयालीस सेमी वृत्त के परिधि क्या होता है, व्यास दिया है तो पाई डी, तो बाईस बटा सात हो जाएगा, और डी है बयालीस, तो छक बयालीस, छः दूना बारह के दो और छः दूना बारह एक तेरह, एक सौ बत्तीस हो जाएगा। आपका सही उत्तर सी हो गया, सी हो जाएगा। फिर कहता है यदि यदि दो वृत्तों की त्रिज्याओं का अनुपात दो अनुपात तीन है तो उसके क्षेत्रफलों का अनुपात, इसको वर्ग कर दीजिए ना, वर्ग करिएगा दो दूना चार, तीन त्रिका नौ, चार अनुपात नौ, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है यदि वृत्त की परिधि आठ पाई हो तो क्षेत्रफल बताइए। ध्यान दीजिएगा, वृत्त के परिधि आठ पाई हो तो सबसे पहले हम लोग आर निकालते हैं। आर ले लीजिए तो आपका सी बटा का होता है टू पाई होता है, ठीक है। तो यहाँ कितना दिया है, आठ पाई दिया है, यहाँ से हम कटा देंगे टू पाई से तो कितना हो जाएगा, कट गया, दो चौका आठ हुआ, चार आया, आर बराबर कितना आया चार। और क्षेत्रफल निकालेंगे, ए बराबर होता है तो पाई आर स्क्वायर यानी चार का स्क्वायर तो सोलह, तो हो जाएगा सोलह पाई, सोलह पाई आंसर हो गया, आंसर सोलह पाई हो गया। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है आपका सही उत्तर हो जाएगा दो सौ दस, क्योंकि मिनट वाली सुई एक मिनट में छः डिग्री के कोण बनाएगी तो पैंतीस मिनट में दो सौ दस डिग्री का कोण बनाएगी। तो अगला प्रश्न आप देख सकते हैं, देख सकते हैं कि बिंदु दो माइनस पाँच किस चतुर्थांश में स्थित है। तो आप ऐसे लिख करके चेक कर सकते हैं कि ये एक्स है, वाई है, एक्स डैश है, वाई डैश है। तो आपका एक्स जो है प्लस में है और वाई माइनस में है, अर्थात इसमें है, तो आपका सही उत्तर हो जाएगा चतुर्थ, चतुर्थ ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी, डी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है वाई अक्ष से बिंदु सात तीन की दूरी है। वाई अक्ष से बिंदु, देखिए ध्यान से, वाई अक्ष से बिंदु सात तीन की दूरी है, मतलब सात इधर है और तीन इधर है, तीन हो गया और सात हो गया। कह रहा है कि वाई अक्ष से बिंदु सात तीन की दूरी पर है, वाई अक्ष से बिंदु सात तीन की दूरी है, सात तीन की दूरी है।
सात की दूरी हो जाएगा। वाई अक्ष से सात की दूरी पर, ठीक ठीक है है आई एक्स से तीन की दूरी पर है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है मूल बिंदु से माइनस पाँच पाँच की दूरी ज्ञात कीजिए। तो पचा पच्चीस, और पचा पच्चीस, पच्चीस रूट पाँच रूट दो, आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है दो तीन चार एक के बीच की दूरी बताइए। तो चार माइनस दो, तो दो, दो दूना चार, और तीन माइनस एक माइनस तीन यानी दो, दो दूना चार, यानी चार चार आठ, यानी दो रूट दो। अब आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, fifty eight, cosec square theta into tan square theta into cos square theta. देखिए यहाँ से आप मान निकालिएगा तो यहाँ से साइन स्क्वायर थीटा आएगा, ध्यान दीजिए यहाँ से कॉस स्क्वायर थीटा तो है ही, फिर यहाँ से आ जाएगा साइन बटा कॉस, ठीक है, और फिर यहाँ है कॉस स्क्वायर थीटा, तो इससे तो ये कैंसिल हो जाएगा, इन दोनों के मिल करके इसका मान एक हो जाएगा। कॉसे का साइन का मान हो जाता है एक, ये दोनों से कैंसिल हो जाएगा, यानी आपका आंसर हो जाएगा एक। सही उत्तर आपका हो जाएगा कितना हो जाएगा बाबू, तो एक हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, यानी ए। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है एक ही त्रिज्या वाले एक गोले का पृष्ठ क्षेत्रफल तथा एक अर्ध गोले के कुल पृष्ठ क्षेत्रफल का अनुपात है। तो, तो गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना होता है आप देख जानते हैं, फोर पाई आर स्क्वायर, और अर्ध गोले का थ्री पाई आर स्क्वायर, तो इससे कैंसिल हो गया, चार अनुपात तीन हो जाएगा, चार अनुपात तीन होगा, चार अनुपात तीन होगा, चार अनुपात तीन होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न संख्या साठ, यदि कोई बिंदु ए वाई अक्ष के दाईं ओर पाँच इकाई दूरी पर, वाई अक्ष की दाईं ओर पाँच इकाई की दूरी पर एक्स अक्ष पर स्थित हो तो, एक्स अक्ष पर स्थित हो तो ए के निर्देशांक होंगे, ए के निर्देशांक होंगे ए वाई अक्ष के दाईं ओर पाँच इकाई पर, पाँच इकाई पर एक्स अक्ष पर स्थित हो तो ए के निर्देशांक होंगे पाँच जीरो, पाँच जीरो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न देखिए, और अगला प्रश्न है मेरे दोस्त, ध्यान दीजिएगा, अगला प्रश्न है, ध्यान दीजिए इस प्रश्न को, प्रश्न संख्या इकसठ है।
आपका सही उत्तर हो जाएगा, आपका सही उत्तर हो जाएगा, आपका सही उत्तर हो जाएगा option number A, option number A हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है cos square A into one plus tan square A. तो one plus tan square A का मान होता है सेक स्क्वायर ए, तो cos square A into sec square A बराबर हो जाएगा आपका एक, ठीक है, का मान हो जाएगा एक, ठीक है। अगला प्रश्न आप देखिएगा, अगला प्रश्न है यदि बिंदु छः पाँच चार वाई को मिलाने वाले रेखाखंड का मध्य बिंदु एक्स छः है तो वाई का मान बताइए। तो वाई का मान है, अब देख लीजिए, वाई का मान निकालना है, एक्स का नहीं निकालना है। तो वाई का निकालना है तो वाई पाँच को जोड़ दीजिए, पाँच है और वाई है बट्टा में दो करिए बराबर में छः करिए तो छः दूना बारह हो जाएगा। बारह में से पाँच निकल जाएगा तो कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा। आंसर कितना हुआ, सात हुआ। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है किसी त्रिभुज के शीर्ष बिंदुओं का निर्देशांक चार छः जीरो चार पाँच पाँच है तो इनके केंद्र के निर्देशांक क्या होगा। तो चार जीरो पाँच पाँच चार नौ, पाँच चार हो जाएगा नौ, नौ बटा तीन हो जाएगा। फिर हो जाएगा आपका छः चार दस और पाँच पंद्रह, पंद्रह बटा तीन हो जाएगा। तो ये तीन तरीका नौ हो गया, ये पाँच तिहाई पंद्रह हुआ, तो तीन और पाँच आंसर हो जाएगा, तीन पाँच आंसर होगा, तीन पाँच option number, option number B हो गया। अगला प्रश्न आप देखिए, अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, ध्यान से देखिए, अगला प्रश्न है किसी घन का किनारा दुगुना हो जाने पर नए घन के कुल पृष्ठ क्षेत्रफल तथा पहले वाले घन के कुल पृष्ठ क्षेत्रफल का अनुपात बताइए। तो नए घन का, पहले कहा है नए घन के कुल पृष्ठ क्षेत्रफल अब पुराने, तो पुराने घन का तो एक ही हो जाएगा, कोई वृद्धि नहीं है। और यदि हम वृद्धि किए हैं, दुगुना किए हैं, तो मान लीजिए पहले का घन का जो भुजा है इतना है, तो इसको क्यू कर देंगे तो कितना हो जाएगा, आठ ए हो जाएगा। और इसमें हम इससे भाग कर देंगे तो हो जाएगा, इससे कैंसिल हो जाएगा, तो हो जाएगा आठ अनुपात एक, यानी सही उत्तर क्या है, डी। अगला।